नमस्कार दोस्तों, आपके यूपीएससी मेंस पेपर टू के अंदर टॉपिक है इंटरनेशनल रिलेशंस और इसके अंदर आता है इंडिया एंड इट्स नेबरहुड। तो इससे रिलेटेड एक डेफिनेटली क्वेश्चन आ सकता है कि भारत के अंदर यहां पर जो चर्चा चल रही है Third Aircraft Carrier के बारे में, यहां पर आप न्यूज भी देख पाओगे, Indian Navy seeks third aircraft carrier to counter China in the Indian Ocean region. तो यहां पर हमारे लिए जरूरी हो जाता है कि यहां पर भारत को क्या Third Aircraft Carrier की आवश्यकता है, प्रेजेंट में इस समय कौन से Aircraft Carrier हैं, उनकी क्षमता क्या है, प्लस यहां पर इंडियन ओशन के रीजन जो अलग-अलग महाशक्ति है, क्योंकि आपने देखा होगा यूएस का, यूके का अलग-अलग आपको यहां पर नेवल बेस देखने को मिलता है इंडियन ओशन के अंदर। तो हर किसी का इंटरेस्ट इंडियन ओशन के अंदर आपको देखने को मिल रहा है। इसके लिए जरूरी हो जाता है कि इस पूरे रीजन के अंदर जो भारत का डोमिनेंस है वो अच्छे से बने रहे, ताकि यहां पर ट्रेड को लेकर, सिक्योरिटी, सिक्योरिटी को लेकर हर एक चीज हमारे फेवर में हो। तो इसके लिए यहां पर indian navy चाहती है कि Third Aircraft Carrier होना चाहिए। इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, ओवरऑल पर्सपेक्टिव को जानेंगे Pakistan China के पर्सपेक्टिव से। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी का नोटिफिकेशन आ चुका है और यहां पर study iq लाया है आपके लिए कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स यूपीएससी का, जिसके तहत आपको जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें चाहिए होती हैं, टूल्स चाहिए होते हैं आपके प्रिपरेशन के लिए, वीडियो से लेकर डेली क्विज से लेकर मैगजीन से लेकर हर एक चीज की एनालिसिस आपको हमारे कोर्स के अंदर मिल जाएगी। तो जल्द से जल्द आप इसका फायदा उठा सकते हैं। तो यहां पर चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो हमें यह समझना है कि Aircraft Carrier का मतलब क्या होता है। जब मैंने कहा Aircraft Carrier तो बेसिकली एक ऐसा शिप, एक बड़ा शिप जो कि एयरक्राफ्ट को भी हैंडल कर सके, मतलब कि वहां से एयरक्राफ्ट टेक ऑफ और लैंडिंग दोनों कर सके। इसका मतलब क्या होगा, अब आप खुद सोच के देखो। नॉर्मली क्या होता है कि हमारा जो नवल बेस है, जो लैंड होता है, वहां पर से ही हम चीजें ऑपरेट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें अपने सिक्योरिटी को, डिफेंस को और मजबूत करना है तो यहां पर Aircraft Carrier होना चाहिए, ऐसा शिप होना चाहिए जिसको हम कहीं भी भेज सकते हैं, विश्व में कहीं भी उसको भेजा जा सकता है और एक तरह से हमारा वो नवल बेस की तरह काम करेगा। मतलब कि चलता फिरता जो नवल बेस है उसको हम कह सकते हैं कि Aircraft Carrier होता है। और यहां पर पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो बहुत कम ऐसे देश हैं जिनके पास इस तरह का नवल जो, जो Aircraft Carrier है वो आपको देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हो कि एक बहुत बड़ा शिप होता है जो, जो कि काफी बड़े-बड़े जो एयरक्राफ्ट हैं ये सारी चीजें वो हैंडल कर सकता है। और इस तरह का एयर स्ट्रिप आपको देखने को मिलेगा। यहां पर फ्लाइट्स जो जेट्स हैं वो लैंड कर सकती हैं, टेक ऑफ कर सकती हैं। और इसको संभालने के लिए क्या होता है कि बहुत छोटे-छोटे आपको और भी कई सारे शिप्स देखने को मिलते हैं। आपने फ्रिगेट्स के बारे में सुना होगा। तो ये लोग क्या करते हैं कि एक तरह से इसको सेफ रखने की कोशिश करते हैं कि इसके ऊपर कोई अटैक ना कर सके। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, और आज के डेट में अगर आप देखिए तो यूएस के पास सबसे ज्यादा है, ग्यारह Aircraft Carrier है, इतना किसी के पास भी नहीं है। उसके बाद China, भारत हो गया, इस तरह से नंबर में आते हैं। दो है, किसी के पास एक है, लेकिन यूएस के पास सबसे ज्यादा है ग्यारह। तो जिसके पास ये होता है वो अपने आप में एक बहुत बड़ी महाशक्ति कहलाती है। तो यहां पर अब हम आते हैं कि हम इसके बारे में डिस्कस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अभी प्रेजेंट में अगर आप देखोगे तो भारत के पास दो Aircraft Carrier हैं। ऑल्दो अगर आप देखिए तो सर्विस के अंदर सिर्फ एक है, that is INS Vikramaditya. INS Vikrant क्या है कि 2020 में आ जाना था, लेकिन अगेन कुछ ना कुछ चीजों की वजह से डिले हो गया और करीब एक दो साल और लग जाएंगे। जितना ट्रायल वगैरह है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है और 2022 तक बताया जा रहा है, अगले साल तक ये आपका सर्विस के अंदर आ जाएगा। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि भारत के पास इस समय ins vikramaditya और ins vikrant, ऑल्दो अगर आप देखोगे तो लेटेस्ट अभी रिटायर हुआ है जो कि जिसका नाम है आईएनएस विराट, आपने सुना होगा, जिसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी उसको लेकर केस चल रहा है, मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहां पर दो हमारे पास हैं, लेकिन भारत कोशिश कर रहा है कि यहां पर तीसरा ins vishal, ध्यान रखिएगा इसका नाम ins vishal, 2030 तक हम ये indian navy के अंदर ला सकें और ये हमारे द्वारा बनाया जाएगा, भारत के द्वारा इंडिजिनियसली इसको डेवलप किया जाएगा। लेकिन यहां पर क्वेश्चन आता है कि भारत को क्या इतने सारे Aircraft carriers की आवश्यकता है, क्या इतने ज्यादा हमें आवश्यकता है? तो जी हां, बिल्कुल आप कह सकते हो अपने exam में यहां पर तीन प्राइमरी रीजंस हैं। एक सबसे पहला है Pakistan, क्योंकि Pakistan के साथ अगर आप अक्सर देखोगे तो कुछ ना कुछ कन्वेंशनल वॉर्स जैसी चीजें होती रहती हैं, बालाकोट और इस तरह की चीजें हमने देखा था। तो इस तरह की चीजें होती हैं तो हमें हमेशा हमारे पास हैंडी में होना चाहिए कि ज्यादातर अगर हमें टू फ्रंट वॉर है, सारी चीजों को देखते हुए हमारे पास Aircraft Carrier की आवश्यकता है, क्योंकि अगर हमें हमारे पड़ोसी मुल्क के जो नवल एसेट्स हैं, लैंड बेस हैं, अगर उसको स्ट्राइक करना है तो यहां पर Aircraft Carrier की आवश्यकता पड़ेगी। दूसरा है यहां पर Indian Ocean. Indian Ocean region के अंदर अगर हमें अपने फॉरेन के जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनसे यहां पर कंपीट करना है तो Aircraft Carrier की आवश्यकता है। और तीसरा रीजन है वो है आपका China, जो जियोपॉलिटिकल कंपटीशन है। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो China का बॉर्डर जो है वो इंडियन ओशन के साथ शेयर नहीं करता है, लेकिन स्टिल I am sure आपको पता होगा जिस तरह से वो अपना रफ्तार बढ़ाना चाह रहा है, चाहे श्रीलंका हो, अलग अलग देशों के साथ वो अपने नवल बेस को जो है वो वहां पर ओपन करता है। तो यहां पर एक एक करके तीनों रीजन को और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। सबसे पहला है आपका जो Pakistan है। Pakistan के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखिए तो हमारे पास जो ऑलरेडी इस समय दो हैं, that is Vikrant और विक्रमादित्य, ये क्या है कि उतना ज्यादा शायद केपेबल नहीं होंगे, ऑल्दो ये भी सफिशिएंट हैं, लेकिन स्टिल अगर हम कहते हैं कि आगे फ्यूचर पर्सपेक्टिव से देखें तो हमें और बड़े बड़े शिप्स की आवश्यकता है। और इसीलिए जो ins vishal है वो बहुत बड़ा, एक काफी बड़ा हैवी शिप होने वाला है, जिसके तहत यहां पर हम जो बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट होते हैं, जो जो जेट्स होते हैं, उसको हम लैंडिंग करवा सकते हैं अपने कैरियर एयरक्राफ्ट के ऊपर, जिसके तहत यहां पर काफी ज्यादा भारत को मजबूती मिल जाएगी। तो Pakistan के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो गया। दूसरा, इंडियन ओशन की बात करें, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो कि ये पूरा इंडियन ओशन का रीजन हो गया, और आप देखोगे चाहे डियागो ग्रेशिया है, जितने भी आइलैंड्स आपको देखने को मिलेंगे तो फॉरेन का आपको कंट्रीब्यूशन देखने को मिलेगा, चाहे यूएस हो गया, यूके हो गया, China हो गया, सबका यहां पर प्रेजेंट, चाहे जिबौती है, अलग अलग जगह कोशिश की जा रही है, श्रीलंका के अंदर हम्बनतोटा पोर्ट हो गया। तो इसके लिए भारत क्या कर सकता है कि एक तो हमें Aircraft Carrier फ्लीट की आवश्यकता है, ज्यादा हम बनाएं। दूसरा, हमारे पास ज्योग्राफिकल यहां पर एडवांटेज है, क्योंकि भारत के लिए तो यहां पर पूरा रीजन सबसे पास में है, China को समय लग जाएगा इधर आते आते, किसी भी देश को समय लग सकता है, लेकिन हमारा जो ज्योग्राफिकल एडवांटेज है हमें उसका फायदा उठाना चाहिए। इसके लिए भी Aircraft Carrier की आवश्यकता है। प्लस यहां पर देखिए अपने आप में क्या होता है कि Aircraft Carrier अगर किसी भी देश के पास है तो वो अपने आप में एक मजबूती का संकेत देता है, मतलब कि वो डेटरेंस का काम करता है एक तरह से आप यूं कह लीजिए। मतलब जरूरी नहीं है कि उसका यूज ही किया जाएगा, लेकिन एटलीस्ट वो उसका प्रेजेंस होने का मतलब क्या हुआ कि यहां पर जो दूसरी महाशक्ति है, दूसरा कोई जो देश है, वो हम पे अटैक करने से पहले दस बार सोचेगा इसके बारे में। तो इसकी वजह से यहां पर यह जरूरी हो जाता है। और जो तीन और one of the most important reason है वो है आपका China. ऑल्दो अगर आप देखोगे तो यहां पर China हमसे पहले पीछे हुआ करता था इस तरह की चीजों के मामले में, लेकिन बहुत ही कम समय में China ने क्या किया है कि India की जो नवल पावर है उसको क्रॉस करने की कोशिश की है। यहां पर China का एक्सपीरियंस देखेंगे तो कम है भारत के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि भारत ने पहले से ही आजादी के बाद से ही यहां पर जो Aircraft Carrier वगैरह है उसके ऊपर ध्यान देना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन पिछले 10-20 वर्षों में आपने देखा होगा जिस तरह से China ने यहां पर एविएशन सेक्टर हो गया, शिप बिल्डिंग इंडस्ट्री हो गया, तो वो आज के डेट में फॉरेन कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, वो अपने आप पर ही डिपेंडेंट है, अपने आप ही चीजों को बिल्ड कर सकता है। ये China के एडवांटेज में है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे लिए एडवांटेज क्या है, जैसा मैंने बताया अगेन यहां पर जो जियोग्राफिकल लोकेशन है उसका हम फायदा उठा सकते हैं China के पर्सपेक्टिव से, लेकिन उसका फायदा उठाने के लिए अगेन हमें ins vishal जैसे बड़े जो Aircraft कैरियर्स हैं उसकी यहां पर आवश्यकता पड़ेगी। और इनफैक्ट जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि आजादी के बाद से अगर आप देखोगे तो ऑल्दो हमारे पास काफी ज्यादा इकोनॉमिक चैलेंजेस थे, लेकिन उसके बावजूद भी भारत ने काफी ज्यादा ध्यान दिया था Aircraft Carrier के ऊपर। अनलाइक China का बात कर लीजिए या फिर इवन सोवियत यूनियन की बात करिए, भारत ने सबमरीन के बजाय, आज के डेट में हम सबमरीन्स को भी देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है सबमरीन का, लेकिन उससे ज्यादा हमने इंपॉर्टेंस जो है Aircraft Carrier के कंस्ट्रक्शन के ऊपर या फिर उसके डेवलपमेंट के ऊपर हमने ध्यान देने की कोशिश की थी। ऑल्दो आप कह सकते हो कि उसमें भी बहुत लंबा समय लग गया। तो चलिए अब यहां पर देखते हैं कि शुरुआत से कितने Aircraft Carrier थे। तो सबसे पहला ins vikrant, ये सबसे पहला हमारा Aircraft Carrier था आजादी के बाद। अगर आप देखोगे तो ये अगेन हमने ये मेजेस्टिक क्लास लाइट कैरियर है, करीब 16,000 टन आप कह सकते हो इसके आसपास का, बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन स्टिल यूके से हमने लिया था। यूके ने इसको वर्ल्ड वॉर टू के समय यूज किया था। तो 1961 में ये आया था भारत के पास, 1997 तक हमारे पास रहा सर्विस के अंदर। और 1971 के वॉर में भी इसने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, जो बांग्लादेश वाला जो पूरा क्रिएशन हुआ था। उसके बाद दूसरा है आपका आईएनएस विराट। आईएनएस विराट बहुत ज्यादा न्यूज में चल रहा है, अगर आपको याद होगा अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर उसकी जो डिसमेंटलिंग है उसको एक तरह से एक बार के लिए रोक दिया है, क्योंकि इसकी जो सर्विस है अगर आप देखोगे तो 2016 आते आते ये ऑलमोस्ट खत्म हो गई थी। 1987 में अगेन हमने ये यूके से लिया था, यूके से परचेज किया था एचएमएस हेरमेस, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा हिस्ट्री पता हो तो यूके ने जो वॉर के लिए भेजा था फॉकलैंड आइलैंड के साथ, ठीक है, तो वहां पर एचएमएस हर्मिस का ही यूज किया गया था। तो 1987 में भारत के अंदर आया और 2016 तक रहा और इसका नाम हमने आईएनएस विराट रख दिया था। और जैसा कि आपको पता है, मैं आपको बता रहा था कि अलंग जो आपका पोर्ट है वहां पर इसकी डिसमेंटलिंग होनी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर एक बार के लिए उसको रोक दिया क्योंकि पिटीशन डाला गया है एक कंपनी के द्वारा, वो चाहते हैं कि इसको हम म्यूजियम में कन्वर्ट करें, ठीक है, तो इसकी डिसमेंटलिंग जरूरी हो जाती है। तो चलिए ये तो आपका चला गया, ऑलमोस्ट दोनों चले जा चुके हैं। लेकिन फिर तीसरा यहां पर आईएनएस विक्रमादित्य, ये ध्यान रखिएगा ये कीव क्लास है जो कि हमने रशिया से लिया था, इसको एडमिरल गोर्शकोव कहते हैं, इसका नाम हमने आईएनएस विक्रमादित्य रख दिया। और 2014 से ये भारत के जो नवल पार है, नवल है हमारा, उसके अंदर सर्विस में है और ये काफी हैवी वेट रखता है, 45,000 टन, ठीक है। तो ये बाकी पहले के जो दो Aircraft कैरियर्स हैं उससे काफी बड़ा मजबूत है। और यहां पर 2024 के आसपास बताया जाता है कि दो दर्जन के करीब मिग 29 फाइटर्स जो हैं वो इसके ऊपर आ सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ये है आपका आईएनएस विक्रमादित्य और इसके अंदर जो हैंगर्स वगैरह यहाँ पर एयरक्राफ्ट को लगा दिया जाता है। तो करीब 29 यहाँ पर, सॉरी 24 जो आपके मिग 29 के फाइटर जेट्स हैं उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं और करीब 10 यूटिलिटी जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो भी यहां पर रह सकते हैं, ठीक है। हेलीकॉप्टर्स भी स्टैंड बाई पर रखा जा सकता है, एयरक्राफ्ट हो गया, तो ये काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके डिटेल में भी आप जाना चाहो तो यहां पर आप देख सकते हो। प्लस साथ में क्या हुआ कि ये विक्रमादित्य आने से जो हमारी पावर है, शक्ति है, वो बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। क्योंकि अभी तक अगर आप देखोगे तो क्योंकि इसके अंदर सबसे मेन काम क्या होता है कि एयरक्राफ्ट को हम अच्छे से ऑपरेट कर सकें, ठीक है, एयरक्राफ्ट को हमेशा यहां पर रखें और कभी भी इसकी जरूरत हो तो हम ऑपरेट कर सकें। तो एविएशन मसल्स दिखाने के लिए भी ये इंपॉर्टेंट हो गया था। पहले के जो आईएनएस विराट था उसके अंदर बहुत ज्यादा हम उतना यूज नहीं कर पाते थे, कई सारे उसके ड्रॉबैक्स थे, लेकिन यहां पर यह काफी मजबूती दिया था। और नेक्स्ट है दोस्तों जो, जो कि मैं आपको बता रहा था 2020 में आने वाला था, लेकिन अभी एक दो साल थोड़ा डिले हो गया है, आईएनएस विक्रांत। और ये, ये भी काफी मजबूत है, 40,000 ton ski jump carrier. Ski jump का मतलब होता है, देखिए जैसे ये आप Aircraft carrier देख रहे हो तो यहां से ये ऊपर होता है, थोड़ा सा टिल्टेड होता है ना, ताकि अचानक से शॉर्ट डिस्टेंस में ही ये आपका टेक ऑफ कर सके जो एयरक्राफ्ट जो है कैरियर है। तो यहां पर ये 2009 में इसको let down किया गया था और भारत के द्वारा ही यहां पर अगेन बनाया गया इंडिजीनियस Aircraft Carrier है, ये आपको ध्यान रखना है। और विक्रमादित्य जैसा ही आपको जो विंग है, मतलब जहां पे एयरक्राफ्ट वगैरह स्टैंड पर रख सकते हैं, वैसा ही आपको यहां पर देखने को मिलेगा। मतलब 20 से 24 जो मिग 29 एयरक्राफ्ट हैं वो हम रख सकते हैं। लेकिन यहां पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हम बार बार मिग 29 की क्यों बात कर रहे हैं। मैंने आपको बताया कि इस पे एयरक्राफ्ट को लैंडिंग क्यों नहीं, हम सुखोई हो गया, ठीक है, जैसे, जैसे कि अभी रिसेंटली राफेल आया, उसका क्या हम यूज नहीं कर सकते। देखिए अभी तक जो indian navy है उसने बाकी एयरक्राफ्ट का यूज नहीं किया है, उसने अभी नकार दिया है। बेसिकली मिग 29 के इसी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं हम लोग, चाहे सुखोई है या फिर एफ ए एटीन हो गया यूएस का, डसॉल्ट राफेल है, इसका अभी हमने यूज नहीं किया है। यहां पर ऑल्दो एक्सपेरिमेंट्स वगैरह चल रहा है, ऑल्दो बोइंग हो गए, डसॉल्ट हो गए, ये होपफुल है कि यहां पर भारत की जो नेवी है उनको ये बेचना चाहते हैं, लेकिन अभी भारत ने एक्सेप्ट नहीं किया। ऑल्दो जो एच एल तेजस है इसका भी यहां पर वर्जन बनाने की बात कही जा रही थी, इसमें कुछ लैंडिंग वगैरह भी आपने रिसेंटली देखा होगा हुआ था, लेकिन अभी के लिए रिजेक्ट हो गया है। सिर्फ मिग 29 का ही यहां पर इस्तेमाल किया जा रहा है और मिग 29 के है, ये ध्यान रखना, जो नवल वर्जन है, ठीक है, जो आर्मी के पास है वो, वो थोड़ा सा डिफरेंट है। तो ins vishal, अब देखिए अब हम आते हैं कि जो 2030 तक बनाने की कोशिश की जा रही है, तो ऑलरेडी हमारे पास दो अब हो जाएंगे बहुत ही जल्द, एक ऑलरेडी है विक्रमादित्य और विक्रांत यहां पर जल्दी आ जाएगा, और जो तीसरा है आपका, ये आने से भारत की जो नवल शक्ति है बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी, क्योंकि इसमें अगेन बताया जा रहा है कि 65,000 टन, ठीक है, आप जस्ट इमेजिन करो 65,000 बहुत हैवी और बड़ा एयरक्राफ्ट, जिसके तहत यहां पर किसी भी प्रकार का एयरक्राफ्ट हो उसको हम इसके ऊपर उतार सकते हैं, स्मूथली ये जा सकता है, मतलब किसी भी तरह का रोल की अगर हमें आवश्यकता है वो हम बना सकते हैं। इसके लिए बात चल रही है जो, जो यूके है उसके साथ हम कोशिश कर रहे हैं जुड़ने के लिए, लेट्स सी कि कब तक होता है। लेकिन यहां पर ऐसा बताया जा रहा है कि यूएस के साथ जो हमारे डील्स वगैरह हुए हैं, जैसे कि आपको पता होगा लेमोआ होगा, कोमकासा हो गया, बेका हो गया, इसके तहत कई सारे जो डिफेंस का जो हमारा पार्टनरशिप है यूएस के साथ बढ़ने की वजह से हमें बहुत सारे इक्विपमेंट हो गए, कई सारी चीजें हो गई, वो इस्तेमाल करने का मौका मिलेगा। तो इस पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट के अंदर जो कैरियर है, ये जो शिप है ins vishal, उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां पर बड़े-बड़े जो आपके एयरक्राफ्ट हो गए उसको हम यहां पर उतार सकते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जाने से पहले हम यहां पर आ, मैं आपको दिखा देता हूं कि कितने जो देश हैं जिनके पास कितना aircraft carrier है, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स 11 हो गया, China के पास दो, बाकी सबके पास कम है, भारत का वन है प्लस वन आप कह सकते हो, यहां पर अगेन दो हो जाएगा, लेकिन अगर तीसरा हो गया एक और तो यहां पर काफी बड़ी शक्ति हमारे पास आ जाएगी। इवन China भी प्रिपेयर कर रहा है और एयरक्राफ्ट कैरियर्स के लिए, तो इसके लिए भी जरूरी हो जाता है। तो डेफिनेटली कंक्लूजन यही निकलता है कि हमें भी इसकी आवश्यकता है और यहां पर नेवी को अपनाना चाहिए फ्यूचरिस्टिक पर्पस के तौर पर। अब जाने से पहले यहां पर हम जो है एक क्वेश्चन कर लेते हैं रिगार्डिंग बाल्टिक ड्राई इंडेक्स के बारे में। दो स्टेटमेंट है, बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। और हमेशा की तरह इसका जो आंसर है आपको इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.